खाने में इतना टेस्टी, ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट जूसी। आज हम बनाएंगे chicken boti kabab इतना टेस्टी कि सब चटकारे लेकर खाएंगे, बार बार बनाने को कहेंगे अगर इस स्टाइल से बनाया। बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट। ये देखिए, रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। मैंने लिया है चार सौ ग्राम चिकन, इसमें हड्डी नहीं है। इसको साफ धो लिया है चिकन को और इतनी बड़े पीसेस में काट लिया है। दो चम्मच दही डालेंगे, दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, जिंजर गार्लिक, दो चम्मच ग्रीन चिली पेस्ट, एक छोटा चम्मच भुना ज़ीरा पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला, एक चम्मच डालेंगे बेसन, एक चम्मच डालेंगे तेल, दो पिंच सोडा डालेंगे मीठा, नमक डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग जितना आपको पसंद है। इन सब मसालों को डाल के अच्छे से मिला लेंगे चिकन में। इतना मिलाएंगे कि जो मेरा चिकन है, चिकन में मेरा मसाला अच्छे से लग जाए, मिक्स हो जाए। मिक्स हो गया है। अब मैरिनेट करने के लिए बीस से तीस मिनट के लिए रख देंगे ढक्कन ढक के। बीस मिनट मेरे हो गए हैं, चिकन अच्छे से मैरिनेट हो गया है।
गैस पे पैन कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई मेरी थोड़ी गर्म हो जाए, तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे, इतना करेंगे कि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। फिर गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मसाले में लपेट के एक एक चिकन की बोटी को फ्राई करेंगे लो फ्लेम पे, जिससे मेरा चिकन जले ना और अच्छे से फ्राई हो जाए। एक एक पीसेस को डालेंगे मसाले में लपेट के। इस तरीके से बनाइए चिकन, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसको पलट लेंगे। एक साइड में मेरा हो गया है। मेरा चिकन फ्राई हो गया है, इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। इसी तरीके से और भी पीसेस को फ्राई कर लेंगे। एक साइड में मेरा हो गया, इसको पलट लेंगे। ये देखिए मेरे मेरा चिकन बोटी बन गया है। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसे ट्राई करिएगा। बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत सी बहुत ही जूसी, क्रंची, सॉफ्ट, अंदर से सॉफ्ट ऊपर से जूसी। आप इसे ट्राई करिएगा।